मैं जब आज आ रहा था संसद में तो हमें एक दिल्ली के व्यक्ति मिले बोले ज़रा जा के भाईया बताना मुझे कि जो व्यक्ति लगातार सब को चोर कहता रहा आज उसी को सही ठहराने कैसे लोग बैठे हैं मैं छोड़ देता हूँ लेकिन एक बात सदन को ध्यान रहे अद्यक जी की दिल्ली के मुख्यमंत्री पजपे जो आज व्यक्ति वैठा है वो पहला मुख्यमंत्री नहीं है वो पाच्वा मुख्यमंत्री है इनके पहले शिला दिक्षित जी बैठी थी उनके पहले सुस्मा स्वराज जी बैठी थी उनके पहले साहिब सिंग बर्मा जी बैठे थे और पहले मुख्यमंत्री मदलाल खुराना जी थे कभी भी इस तरह का संकट दिल्ली में नहीं आया था जो आज आया है अभी थोड़ी देर पहले हमारे एक सदस्य लोक लाज की बात कर रहे थे बिहार के नेता है बिहार के नेता के मुँँ से लोक लाज सुनके हमको हमारे भोजपुरी का एक कावत याद आ रहा था कि सुपवा बोले तब बोले चलनियों बोलत अटे जनमे 72 छेद बाटे फिर भी सभापती महोदे हम भी चुनके आए हैं हमारे साथियों ने कई बार कहा वो चुनके आए हैं चुनके आए हैं चुनके आए हैं हम भी चुनके आए हैं दो-दो बार चुनके आए हैं और यही नहीं हम निगम में भी चुनके आए हैं और ये सबी चुनके आए हैं जो ये कानून बनाने वाले लोग हैं लेकिन पता नहीं क्यों उनको अपने ही कानून बनाने की छमता योगिता पर संदेव हो गया है कोई बात नहीं डिसाइड करेगी देश की जनता जब आया तो ये अस्पताल अस्पताल दिल्ली का दोरा कर रहे थे और जो दिल्ली का मुख्यमंत्री थे वो कहीं अंदर बैट करके पता नहीं कौन सी मच्छरदानी ओड़के बैटे हुए थे जब हमारे दिल्ली में बाढ़ हाया तो अमिश साजी की विवस्ता समाल रही थी और ये ब्यक्ति के घर में जब पानी घुसने लगा तब जाके जैसे कभी-कभी वो बिल में पानी जाता है तो कुछ जानवर निकल के आ जाते हैं उस तरह से ऐसा देखा हमने और दिल्ली बरबाद हो गई मैं आज आपको बड़ी विनमरता से कहना चाहता हूँ सवापती तब या तो दिल्ली के मुख्य मंतरी सीस महल में सो रहे होते हैं या तो सराब घोटाले की प्लानिंग कर रहे होते हैं मैं बड़ी बिनमरता से आपके सामने आप बताना चाहता हूँ कि इस डिवेट से वो व्यक्ति बहुत खुश होगा क्योंकि उसको तो अब कोई सवाली नहीं पुछ रहा है कि जो कोवीड में किरायदारों से वादा किया था कि किरायदार लोग भागना मत तुम्हारा किराया दिल्ली सरकार देगी लेकिन आज तक किरायदारों को ये सुवधा नहीं मिली यहाँ के लोग पूछ रहे हैं, हमारे साथियों ने भी कहा, यहूना गंदी कैसे हो गई, डिटीसी घोटाला कैसे हो गया, यहाँ पी-म अवास योजना क्यों नहीं चालू है, यहाँ पे आयुषमान योजना क्यों दिल्ली में बंद हो गई, यहाँ बुजरगों का पेंसन क क्यों बंद है यहां जलबोड घुटाला क्यों हो गया यहां गरीबों का रासनकाड क्यों नहीं नौ साल से बन रहा है सभापती मोहदे आप को हाँ बैठे है नरेंद्र मोजी देश के परदान मंतरी जहां गरीबों के लिए अनाज कितनी कितनी भारी मात्रा में दे रहे हैं दिल्ली के गलियों में जाईएगा तो अनाज के लिए रासनकाड नहीं बनने के करन लोग रो रहे हैं और आज जब मैं बात कर रहा हूं कल शाम को दिल्ली के मुख्यमंतरी को पबलिक ने पकड़ लिया पबलिक ने पकड़ कर पुलिस नहीं होती तो पता नहीं उनका क्या हाल होता हम चाहते हैं निताओं पे हमले नहीं होने चाहिए लेकिन आज दिल्ली इस प्रकार से रो रही है एक नया कॉलेज नहीं दस साल में एक नया इसकूल नहीं ये सवाल अब पूछे तो कौन पूछे जुगी वासियों को घर देने का वादा था दिल्ली मुख्यमंत्री का देना पड़ रहा है देश के परदान मंत्री जी को अभी 3025 लोगों को दिया कई हमारे सातियों ने पुछा अध्या देश क्यों आया अप याद करिए 11 माई को जब सुप्रीम कोट का निरने आया तो दूसरे दिन जिस व्यक्ति के उपर सराब घोटाले का आरोप है जो व् रेक्ति मेरा खास से इसको 100 करोड रुपिया दे देना वो जो मुख्यमंत्री पद पे बैठे हैं आदेश आने के बाद सुप्रीम कोट की अभी असपश्टता भी नहीं हो रही है सुप्रीम कोट जैसा वारे कई सातियों ने बताया कि सुप्रीम कोट में स्वयम कहा कि जिलेंस ओफिसर था मेरे विद्वान सातियों आप भी सोचो आप किसका समर्थन कर रहें मैं तो ग्री मंत्री जी से कहूंगा कि मुझे कई आंगिल से ये संका हो रही है कि दिली के मुख्य मंत्री पर बैठा हुआ व्यक्ति देश के खिलाब बहुत बड़ी साजिस कर रहा है सभ़ति महोद है इसकी जाच होनी चाहिए आपको मैं बताता हूँ क्यों अभी जब जमना जी में बाढ़ाया अभी जब मैं जमना जी में बाढ़ में गया तो मैं मुख्य मंत्री का एक बैएन सुनता हूँ कई लोगों के कागज भगए हैं उनके कागज फिर से बनाए जा गए जिनके लिए हम नाव ले करके गए वो तो अपना सारा समान ले करके सड़क पे सिर्फ टेंड का इंतजार कर रहे थे तागज किसका बनाने की बात कर रहे हैं ये जाज का भी से है क्योंकि मुझे बिहार की महिलाओं ने कहा मैं आपको वीडियो दे सकता हूँ उनका वयान दे सकता हूँ बिहार की यूपी की महिलाएं कह रही है हमें तो ये मुआज़ा भी देने को तयार नहीं है मेरे सबी साथियों आप बिचार करिएगा और मैं, मैं ये बात बताते हुए, हमारे नेता विपक्ष कह रहे थे, कि ये किस कारण से ये बिल आ रहा है, सुप्रिया सुले जी यहां बैठी थे भी हैं नहीं, उन्होंने मिस्कोट किया सदन को, उन्होंने कहा कि दिल्ली के पुर्ण राज्ये पे ह मामिसा मैनिफेस्टों में देते हैं, मैं तो दिल्ली में 2013 से हूँ, न 2013 के चुनाओं में, न 2014, न 2015, 2017, न 19, न 20, कभी भी हमने मैनिफेस्टों में नहीं दिया, आप इतने बड़े सदन को गुमराह न करें, और जहां तक LG की बात है, LG वही टोकते है, जहां संबिधान का हनन होता है सभापती महोदे, मैं G20 होने वाली है दिल्ली में, अभी एक दिन मैं अपने घर में रात के साड़े बारा बजे सोने की तयारी कर रहा था, तभी पता चला LG महोदे बाहर संकों पे पेड़ पोधों की वो सुन्दरता देखने आये हैं, मैं हैरान था, मैं घर से बाह निकला, और उस तमें दिल्ली का मुख्यमंत्री अपने सिस महल में सोय हुए है, तब मुझे ये कहना पड़ता है कि सभापती महोदे, ये जो बिल है, ये दिल्ली के खुशियों का बिल है, इस बिल को मैं तो प्रात्ता करूँगा, आप बहस करिए, बहस करना ही चाहिए, बहुत अच्छा लगना है, सभी साती बोल रहे हैं, कई दिनों के बाद बोलने का मौका मिला है, लेकिन ये बिल दिल्ली के जुग्यवासियों का, दिल्ली के गरीबों का, दिल्ली की महिलाओं का, सबके अधिकार की रक्षा करने वाला है, इसको आप सब पास करें, यही हम पास न करता है,